हेलो लर्नर्स, scholarship को लेकर समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश ने सभी उत्तर प्रदेश के विश्वविद्यालय और संस्थानों, शिक्षण संस्थाओं को नोटिस जारी किया। ये नोटिस 7 अप्रैल 2022 को जारी किया गया, जिसमें कि बायोमेट्रिक अटेंडेंस और scholarship एलिजिबिलिटी के लिए कहा गया है। तो इसमें बताया गया है कि शैक्षिक सत्र में यानी कि किसी भी सेशन में 75% से अधिक अटेंडेंस वाले स्टूडेंट ही scholarship के लिए एलिजिबल होंगे और उनकी जो अटेंडेंस है वो आधार बेस उपस्थिति प्रणाली से स्थापित करके प्रत्येक माह उपस्थित जो उपस्थिति जो है वो प्रमाणित करके छात्रवृत्ति पोर्टल पर अपलोड की जानी है। और ऐसे छात्र जिनका अटेंडेंस किसी भी सेशन में 75% से कम होगा उनको scholarship नहीं मिलेगी, और अगर scholarship मिल जाती है तो उस केस में कॉलेज को और जो छात्र होगा उसको वो धनराशि वापस करनी होगी। तो यहाँ पे दो इंपॉर्टेंट चीज़ है, बायोमेट्रिक अटेंडेंस और दूसरा 75% से अधिक अटेंडेंस होनी चाहिए तो ही आपको scholarship मिलेगी। तो आप यहाँ पे दूसरा पॉइंट देखें, चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 से नियमावली की व्यवस्थाओं के अनुसार प्रदेश में संचालित एवं छात्रवृत्ति हेतु मास्टर डेटा में सम्मिलित समस्त राजकीय अनुदानित व मान्यता प्राप्त निजी शिक्षण संस्थानों में प्रवेशित एवं अध्ययनरत तथा छात्रवृत्ति एवं शुल्क प्रतिपूर्ति का ऑनलाइन आवेदन करने वाले छात्रों का आधार बेस्ड उपस्थित प्रणाली यानी बायोमेट्रिक अटेंडेंस की व्यवस्था कराई जानी है। और इसके लिए प्रत्येक विश्वविद्यालय शिक्षण संस्थान को छात्रों के बायोमेट्रिक अटेंडेंस हेतु उपकरण लगाया जाना है। वो विश्वविद्यालय और जो है कॉलेज अपने लेवल से उसको लगाएंगे और इसका जो वेरिफिकेशन वो एनआईसी योजना जो एनआईसी है वो करेगी, लखनऊ में जो है एनआईसी। तीसरा पॉइंट यहाँ पे देखेंगे, विश्वविद्यालय एवं शिक्षण संस्थाओं में छात्र छात्राओं की उपस्थिति अनिवार्य गणना हेतु बायोमेट्रिक मशीन लगाए जाने का अनुरोध निदेशालय के विभिन्न पत्रों द्वारा जो है कॉलेज और यूनिवर्सिटी से किया जा चुका है, तो उसको लेकर कार्रवाई करने की जो है ये नोटिस जारी की गई है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि शिक्षण संस्थानों में छात्र छात्राओं के बायोमेट्रिक अटेंडेंस हेतु आवश्यक उपकरण 15 दिन के अंदर लगवाने की कार्रवाई कराने का कष्ट करें। तो यानी कि सभी यूनिवर्सिटी और सभी शिक्षण संस्थान जो कि उत्तर प्रदेश में हैं और जो scholarship के लिए अप्लाई करते हैं, मास्टर डेटा में इंक्लूडेड हैं और जिनमें पढ़ रहे छात्र scholarship के लिए अप्लाई करते हैं, उन सभी कॉलेज में 15 दिन के अंदर बायोमेट्रिक अटेंडेंस की व्यवस्था जो है उनको अपने यहाँ पे करवानी होगी। और जिन छात्रों की 75% से अटेंडेंस कम होगी उनको scholarship नहीं मिलेगी, वो एलिजिबल नहीं होंगे। अगर मिल भी जाती है तो उनको वापस करना होगा। तो आप लोग ध्यान रखें, अगर आप भी यूपी के हैं और बायोमेट्रिक अटेंडेंस आपके यहाँ हो रही है कि नहीं हो रही है आपको ध्यान रखना है। अगर हो रही है तो अटेंडेंस आपको 75% से ज़्यादा रखना है, और अगर नहीं भी हो रही है तो भी आपको अपना अटेंडेंस 75% से ज़्यादा रखना होगा, तभी आप scholarship के लिए एलिजिबल होंगे। Wish you all the best, keep watching.